गाइस देखो, मैं ना आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं जिसने मेरे होश उड़ा दिए हैं, एंड वो है फ्लिपकार्ट का एड स्पेंड बजट। मतलब फ्लिपकार्ट सिर्फ एक ई कॉमर्स कंपनी जो कि जायंट है, मुझे पता है India का सबसे बड़ा ई कॉमर्स वेबसाइट में दूसरे नंबर पे आता है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं कि फ्लिपकार्ट जो है वो साल का, यस 12 मंथ्स, लास्ट 12 महीने का टोटल जो उसका एड स्पेंड है वो 142 मिलियन डॉलर्स है। मतलब इतना पैसे लगा के उसने अपने वेबसाइट में ट्रैफिक ड्राइव किया है और उस ट्रैफिक को फिर वो सेल में कन्वर्ट करता है। लेकिन 142 million dollars guys, it's a number जो कि आपके होश नहीं से उड़ा देंगे, शायद आपके पैरों तले जमीन भी खिसका लेंगे। मैंने इसको जब गूगल को बोला कि भाई इसको इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करो, तो गाइज मैं चकरा गया। ये होता है 1100 करोड़ गाइज, 1175 करोड़। I don't know कि मैं अब तो ये फिगर्स देख के मतलब पढ़ भी नहीं पा रहा हूं कि इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा। One, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore, hundred crore और थाउजेंड करोड़। यस, बिल्कुल मैं सही हूं गाइज, ये 1175 करोड़ रुपीस होता है। गाइज एक वेबसाइट, सिर्फ एक वेबसाइट अगर इन बड़े-बड़े एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म्स को अगर इतना दे सकती है, सोचो इस दुनिया में कितनी बड़ी कंपनीज होंगी जो कि मतलब माला माल कर देती होंगी फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, गूगल को, ट्विटर को, जहां जहां एड्स चलते हैं। तो यानी ये एड इंडस्ट्री कितनी बड़ी है, मतलब अपने आप को ना इसमें झोंक दो। बस यही समझाना चाह रहा हूं कि अगर आपको digital marketing में एक बहुत बढ़िया करियर चाहिए तो आज आपको मैं एक ऐसा लाइन दिखाने वाला हूं, ना ही सिर्फ उसमें आप अपना बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हो, बल्कि आपका एस्पिरेशन अगर जॉब है, एक हाई पे स्केल जॉब, तो उसके लिए आज जो मैं आपको लेसन दूंगा ना गाइस, वो एक नेक्स्ट लेवल लेसन होगा। तो बिल्कुल आपको इस वीडियो से हिलना नहीं है और वीडियो को स्टार्ट करना है एक लाइक के साथ, और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम हो सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ। गाइस एक चीज मैं आपको यहां पर जो दिखाना चाहूंगा वो मुझे बहुत बुरी लगती है, वो है, मैं आपको अगर नीचे ले जाऊं तो यहां पर अगर आप देखोगे कि एड स्पेंड का डिस्ट्रीब्यूशन जो है, मतलब ये जो फ्लिपकार्ट एड चलाती है वो कहां सबसे ज्यादा चलाती है, तो गाइस देखो इंस्टाग्राम सबसे टॉप पे है जहां पर वो 41 मिलियन स्पेंड करता है। 41 मतलब इंस्टाग्राम इज अ प्लेटफॉर्म जो कि आपको अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करके दे सकता है। ये तो कंफर्म्ड हो गया क्योंकि फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स जायंट अगर सबसे ज्यादा पैसा इंस्टाग्राम पे लगाती है तो गाइस कुछ तो बात है। नहीं दोस्त, फेसबुक में उससे भी ज्यादा पैसा लगाती है, 60 मिलियन डॉलर्स। आप देख रहे हो गाइस, तो यानी 60 मिलियन डॉलर्स जो है वो फेसबुक में खर्च होते हैं, इंस्टाग्राम में 41 मिलियन डॉलर्स खर्च होते हैं। लेकिन अगर आपको एक सैड चीज दिखाऊं वो है कि यूट्यूब में फ्लिपकार्ट बहुत ही स्पेंड कम करती है। अब खुद सोचो एक चीज कितनी गलत है ना कि जब हम फेसबुक और इंस्टाग्राम में इतना कंटेंट बनाते हैं, इतना कंटेंट जिस वजह से ये प्लेटफॉर्म चल रही है, लेकिन रिटर्न में वो हमें कुछ भी नहीं देते। इंस्टाग्राम तो ऑलमोस्ट कुछ नहीं देता और फेसबुक अगर देता है तो वो हमें चिल्लड़ देता है। लेकिन यूट्यूब हमें भर भर के मतलब हमारी लाइफ बना दी है। हम क्रिएटर्स की जो लाइफ है वो यूट्यूब ने बना दी है। लेकिन यूट्यूब का दिल देखो यार, मतलब उस पे बहुत कम एडवर्टाइजमेंट चलता है, मतलब as compare to Instagram and Facebook, जो कि ये इतने बड़े जायंट प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया में, उनसे तो कम चलता है ना एटलीस्ट। अब उनसे कम चलने के बावजूद भी यूट्यूब का मन बड़ा है, वो अपना रेवेन्यू जो है वो हम क्रिएटर्स से शेयर कर लेता है। बट ये दोनों यार, मतलब इनमें हम कंटेंट भी दिए जा रहे हैं और ये पैसा अकेले खाए जा रहे हैं। सच में मुझे आज ये देख के बिल्कुल भी अच्छा फीलिंग नहीं आ रहा है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा you know Instagram और फेसबुक में अब कंटेंट बनाना कम कर दूंगा, इररेस्पेक्टिव कि भैया मेरा वहां पर जितने भी फॉलोअर्स हो या जितना भी उसके अंदर मुझे रीच मिल रही है। लेकिन ये क्या बात हुई यार, मतलब आप सारा पैसा ले जा रहे हो और आप हम क्रिएटर्स के साथ कुछ भी नहीं शेयर कर रहे। ये टूल अगर आज मुझे नहीं मिला होता तो मैं कभी जान ही नहीं पाता कि यार इनको इतना एड स्पेंड सिर्फ एक ब्रांड दे रहा है। चलो जल्दी से अब अमेज़न पे चलते हैं और अमेज़न India का देख लेते हैं खासकर। तो अगर मैं दिखाऊं और सबमिट पे क्लिक करते हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं बता दूं ये टूल कौन सा जो मैं यूज कर रहा हूं, ये सेमरश का एड क्लैरिटी एक टूल है जिसमें आप ये देख सकते हो कि आपके कंपेटिटर किस टाइप का एड्स चला रहे हैं, कितना बजट रख रहे हैं, कितना इंप्रेशंस मिल रहा है, कितना कन्वर्जन मिल रहा है। मतलब ओवरऑल आप अपने कंपेटिटर्स को मतलब एकदम स्पाई कर सकते हो कि वो एड पे क्या क्या कर रहा है, क्योंकि आज की दुनिया का मेन गेम जो है ना वो एड है। मानो या ना मानो, ऑर्गेनिक जो रिजल्ट्स होते हैं वो बड़ी कंपनीज के लिए नहीं होते हैं, उनको बहुत ज्यादा ट्रैफिक और कन्वर्जन चाहिए होता है, तो वो कंप्लीटली ऑर्गेनिक पे तो बैठ ही नहीं सकते। ऑर्गेनिक मान लो उनके पूरे ट्रैफिक का जो डिस्ट्रीब्यूशन का सिर्फ 10 से 15% का हिस्सा होगा, लेकिन जो 90% या 80% का हिस्सा होगा ना वो हमेशा ऐड होगा। और यहीं से जो वो स्कोप निकल के आएगा आज आपके लिए इस वीडियो में, उसके लिए आप वेट करो, मैं जल्दी से देने वाला हूं इसी वीडियो के अंदर, तो इसलिए स्किप मत करना, बस खाली चीजें समझते जाओ मैं क्या कह रहा हूं। अब देखो यहां पर अमेज़न भी तकरीबन 216 मिलियन डॉलर, ओह कम ऑन यार, 216 मिलियन डॉलर अगर मैं इसको बोलूं कि इसको कन्वर्ट करे 1700 करोड़ यार, मुझसे बिलीव नहीं हो रहा है, 1700 करोड़ का सिर्फ एड्स चलता है। और अब अगर मैं बात करूं, ये देखो ये सारी एड्स हैं जहां से आप पता लगा सकते हो कि आपके कंपेटिटर्स किस टाइप का एड्स रन कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं देखूं same happens guys, Facebook top पे है, इंस्टाग्राम सेकंड पे है। अब देख रहे हो 33 मिलियन डॉलर यहां पर स्पेंड हुआ, इंस्टाग्राम पे 18 मिलियन डॉलर। लेकिन ओ अमेज़न जो है ये करता है यूट्यूब में सबसे ज्यादा ट्रस्ट, आप देख रहे हो। लेकिन अगर मैं बोलूं कि ये जो स्पेंड तो ज्यादा है स्पेंड, लेकिन इंप्रेशंस जो है वो एज कंपेयर टू फेसबुक और इंस्टाग्राम से कम है। यस, स्पेंड यहां पर ज्यादा मैं देख पा रहा हूं, लेकिन इंप्रेशन कम है। इससे साफ पता लग रहा है जो यूट्यूब है यहां पर एडवर्टीजमेंट महंगी है। अब देख रहे हो यहां पर डेटा कितना मैटर करता है। जो फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट था, मतलब फर्स्ट वाला जो मेरा रिपोर्ट था, उसके अंदर मैं बिल्कुल ही ऐसा सोच रहा था कि यार पता नहीं क्यों जो है फ्लिपकार्ट यूट्यूब में ऐड नहीं चला रही, माइट भी उसको महंगा लग रहा होगा इसलिए नहीं चला रही। लेकिन अब जैसे मैंने अमेज़न का देखा तो मुझे लगा नहीं, अमेज़न जो है वो यूट्यूब को ज्यादा पे कर रहा है क्योंकि वहां पर एड्स महंगी होंगी इसलिए। तो इसे कहते हैं डेटा रीड करना। अब आते हैं उस पॉइंट पे कि अब आप इस टूल का कैसे एक वाइज यूज और अल्टीमेट यूज कर सकती हो। देखो गाइस, जब मैं इन क्लास ट्रेनिंग दिया करता था आज से कम से कम चार पांच साल पहले, मतलब 2017 से मैंने स्टार्ट किया था, तो मैं आपको एक चीज बताऊं कि उस टाइम पे जो मैक्सिमम उस क्लास के अंदर, मतलब मेरे इंस्टीट्यूट के अंदर जब बच्चे पढ़ने आते थे तो वो पता है सबसे पहला क्वेश्चन मुझसे क्या पूछते थे जब भी उनका एनरोलमेंट हो रहा होता था या फिर वो इंक्वायरी करने आते थे कि सर इस कोर्स के बाद मेरी जॉब लग जाएगी। वो क्वेश्चन जो था ना, उसका आंसर एक राइट वे में देना बहुत जरूरी होता था उस टाइम पे। मैं उनको बोलता था जॉब लग जाएगी, लेकिन अगर आपको हाई पे स्केल जॉब चाहिए तो आपको हमेशा एक मॉड्यूल पे सबसे ज्यादा फोकस करना है और वो मॉड्यूल है Paid Ads, मीडिया बाइंग। ये होता है हमारी इंडस्ट्री का सबसे high pay scale jobs offers. अगर आपने Google Ads, Facebook ads, Instagram ads ये सब सीख लिया ना तो आपकी जॉब तो पक्की तो पक्की, लेकिन उसके ऊपर आपको हाई पे स्केल जॉब मिलता है। जितना मान लो कि एक एसईओ एग्जीक्यूटिव को मिलता है ना, उससे कम से कम दस गुना ज्यादा डिजर्व करता है एक एड रनर जो कि एड्स को रन करता है, क्योंकि यहां पर एक बजट इन्वॉल्व होता है जिसका पूरा का पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक वाइज तरीके से उसको स्पेंड करना, मतलब उसको बहुत ही ध्यान से स्पेंड करना कि मैक्सिमम ट्रैफिक और मैक्सिमम कन्वर्जन आए, ये उस पर्टिकुलर एग्जीक्यूटिव की जिम्मेदारी होती है। इसीलिए उसको हाई पे दिया जाता है, क्योंकि उसका एक्सपीरियंस और उसका जो स्किल है ना, उसके लिए वो डिजर्व करता है वो अमाउंट। एक एसईओ Expert, email Expert, ये सारे जो करते हैं ना, ये ऑर्गेनिक काम करते हैं और organic things is always like you know pay you less in a job sector. अगर मैं जॉब की बात करूं, अदरवाइज आप ब्लॉग वगैरह कर रहे हो तो उसमें तो आप खुद अपने मालिक हो, तो आप जितना मर्जी अर्न कर सकते हो। लेकिन जब जॉब की बात आती है तब गाइस आपको एड्स जो है ना, इसको बड़े ध्यान से समझ के इस पे काम करना होता है। और आज ये मैं आपको टूल बता रहा हूं, इसका लिंक जो है ना मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वो डिस्क्रिप्शन पे जाओ, फ्री में इस टूल को यूज करना स्टार्ट कर दो। हालांकि ये फ्री नहीं है, लेकिन आप इसको जब सीख जाओगे ना, आपके पास सात से चौदह दिन का एक विंडो फ्रेम होगा, जिसके बाद आप इस टूल को हंड्रेड परसेंट सीख जाओगे। गाइस एक बार आप इस टूल को सीखना स्टार्ट कर देते हो तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, गारंटी कि आप जब भी किसी भी digital marketing एजेंसी में जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाओगे ना, आप सिर्फ इस टूल का नाम लेना और आप बता देना मैं इस टूल में क्या क्या डेटा निकाल सकता हूं, कैसे कंपेटिटर्स को मैं एनालिसिस कर सकता हूं, उन कंपेटिटर के रिपोर्ट से मैं आपके कैंपेन्स को कैसे बेस्ट बना सकता हूं। बस इतना आंसर दे देना, आपका जो रिक्रूटर होगा उस टाइम पे वो ना बाय डिफॉल्ट आपसे कन्विंस्ड हो जाएगा, क्योंकि उसको लगेगा कि आपको उससे ज्यादा नॉलेज है इस पर्टिकुलर एड इंडस्ट्री की, क्योंकि आपने इस टूल का नाम ले लिया जिस टूल के अंदर इतना कुछ है। हालांकि मुझे लग रहा होगा कि वो खुद भी नहीं यूज करते होंगे, अगर नहीं करते, अगर छोटी कंपनी है या छोटा कोई एजेंसी है, लेकिन बड़ी एजेंसी है ना तो वो तो डेफिनेटली आपको हायर कर लेंगे, क्योंकि उनको पता है कि यार ये टूल में ही हम काम करते हैं, इसी टूल से हम कंपेटिटर का एनालिसिस करते हैं क्लाइंट्स के लिए। तो डेफिनेटली अगर उसको आता है, मतलब सामने वाले को आता है, तो उसको तो वो हायर ही कर लेगा। तो इसीलिए गाइस digital marketing की जो बड़ी बड़ी एजेंसीज है ना, वो इन टूल्स पे काम करती है जब बारी आती है एड्स रन करने की, क्योंकि data is something which can save your thousands of dollars. So guys, tool का नाम याद रख लो, एड CLARITY, जो कि सेमरश का ही एक सब टूल है जो कि आपको ऐप सेंटर में मिल जाता है। इसको जब मैंने यूज करना स्टार्ट किया तो यकीन मानो कि अब से जो मेरी एड्स चलेंगी, जो भी मेरे कोर्सेज के या मेरे टूल्स के या फिर मेरे जितने भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के एड्स चलेंगी, वो मैं क्या कर सकता हूं, मैं अपने कंपेटिटर्स को यहां पर बैक टू बैक ऐड करके, हालांकि ये फ्लिपकार्ट अमेजॉन तो मेरे कंपेटिटर्स नहीं है, ऐड करके मैं ये चेक कर सकता हूं कि मेरे कंपेटिटर्स किस टाइप के एड जो है वो चला रहे हैं, कितना स्पेंड कर रहे हैं, कितना उनका कन्वर्जन आ रहा है। ये सारी चीजें मैं एक्सपोर्ट यहां से कर सकता हूं एज अ पीडीएफ और एक्सेल, और उसके बाद तो मेरी लाइफ इजी हो जाएगी क्योंकि उसके बाद मैं अपने कंपेटिटर से हमेशा एक स्टेप आगे रहूंगा। चलो मैंने ये तो समझा दिया कि आप इस टूल की मदद से अपना जॉब करियर कैसे सिक्योर कर सकते हो, लेकिन अब बात करते हैं digital marketing. अगर आप एजेंसी बनना चाहते हो तो गाइज आपको एजेंसी में पैसा पता है कौन देता है, जो कंपनीज है वो आपको एड स्पेंड बजट देती है, तभी आप बड़े बन सकते हो। ये एसईओ के प्रोजेक्ट लेके, ईमेल मार्केटिंग के प्रोजेक्ट लेके, सोशल मीडिया पोस्ट बनाने के प्रोजेक्ट लेके आप बहुत बड़ी एजेंसी नहीं बन सकते। आपको एक एड एजेंसी बननी ही पड़ेगी जहां पर एड्स चलते हो, आपके क्लाइंट्स आते हैं और आपको बोलते हैं भैया हमारा ये वेबसाइट है, इसके अंदर कन्वर्जन लाके दो और हमारा Google budget, Facebook budget, Instagram budget इतना है। फॉर एग्जांपल 10 लाख महीने का, तब गाइज उस 10 लाख का 20% आप रखोगे, 80 8 लाख में उनका एड चला के दोगे, सीधा 2 लाख का एक क्लाइंट से रेवेन्यू हर महीने का, 10 क्लाइंट हो गए, हर महीने का 20 लाख का रेवेन्यू। तो इस टाइप से digital marketing एजेंसी काम करती है। डिटेल में मैं वीडियो बनाऊंगा कि एक digital marketing एजेंसी काम कैसे करती है, कमाती कैसे है, और आपको अगर इसको स्टार्ट करना है तो एक माइन्यूट लेवल से एडवांस लेवल तक कैसे ले जाना है, मैं लाने वाला हूं वीडियो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन के साथ मिस मत करना। अब मैं आता हूं ट्यूटोरियल पे कि आपको क्या-क्या चीजें यहां पर मिल जाएगी so that you can become a good competitor analytics researcher. तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मैं बता देता हूं कि यहां पर एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर का मतलब कि इतना स्पेंड करता है वो कंपनी जिस कंपनी का आपने यहां पर मेंशन किया है, उसका टोटल इंप्रेशंस कितना आता है, कितना लास्ट महीने से घटा है, कितना बढ़ा है, ये सारा परसेंटेज वाइज आपको यहां पर दिख जाएगा। 612 बिलियन का इंप्रेशंस यार अमेजॉन का नेक्स्ट लेवल। अब देखो सबसे ज्यादा जो है ये सोशल मीडिया पे स्पेंड करता है, जो कि फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह है। उसके बाद वीडियो जो कि हमारा यूट्यूब में स्पेंड करता है, उसके बाद बैनर्स जो कि, अ, एडसेंस का बैनर्स होता है ना, जो कि हम पब्लिशर्स, जैसे हम ब्लॉगर है तो हमारी वेबसाइट के अंदर जो एड्स चलती हैं वो होता है। सबसे ज्यादा प्रोग्रामेटिक एड्स खरीदे जाते हैं, उसके बाद डायरेक्ट एड, फिर एड नेटवर्क के थ्रू। प्रोग्रामेटिक एड्स होते हैं ऑटोमेटेड एड्स, मतलब फॉर एग्जांपल मैंने कीवर्ड दे दिया, अब इस कीवर्ड पे जहां जहां जैसे जैसे ट्रैफिक लाना है ले आओ, चाहे वो सर्च मीडिया हो चाहे वो यूट्यूब हो, जहां से भी लाना है, बस प्रोग्रामेटिक। मैंने बता दिया भैया मेरा ये बजट है और मुझे इस टाइप की ऑडियंस चाहिए, बस बाकी काम जो है ना ये प्लेटफॉर्म संभालती है, यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, उनको जिसको टारगेट करना है कर दो। इसे कहते हैं programmatic ad. I hope so far so clear. इसके बाद आप देखो इनका एक्सपेंडिचर ट्रेंड्स क्या रहा है, किस महीने ज्यादा खर्च करते हैं, किस महीने कम करते हैं, किस महीने बिल्कुल कम हो जाता है, वीडियो पे कितना रहता है, डिस्प्ले में कितना रहता है। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कहीं कोई सेल सीजन पर्टिकुलर है जो कि ये बड़ी कंपनियां या मेरा कंपेटिटर फॉलो कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा सीजन आया जहां पर उसका कोर्स ज्यादा बिक रहे हैं, मेरे अकॉर्डिंग उसका कोर्स ज्यादा बिक रहा है, तो वो उसने उस टाइम पे अचानक से इतना अपना जो एड बजट है वो क्यों बढ़ा दिया था, उसने कितना फेसबुक पे लगाया था, कितना इंस्टाग्राम पे लगाया था, ये सारी चीजें आपको यहां पर मिल जाती है as an advertiser expenditure trends. इसके बाद आप ब्रेकडाउन दे सकते हो, डिस्प्ले में कितना था, वीडियो में कितना था, सोशल में कितना था, पब्लिशर कितने थे जब वो डिस्प्ले एड चला रहा था। पब्लिशर मतलब कौन होते हैं, वो ब्लॉग साइट या वो साइट जहां पर एड्स चलती हैं। तो 2800 टोटल 2800 ऐसी साइट थी जहां पर इनकी एड्स चली है, सबसे ज्यादा यहां पर दिख रहा है। वीडियो 170 चैनल पर इनके एड्स चले होंगे, जो कि इसका परसेंटेज इतना है, लेकिन इंप्रेशंस इतने गए हैं, सबसे ज्यादा वीडियो एड्स पे ही इंप्रेशंस गए हैं। यहीं से पता लग रहा है कि यूट्यूब हमें कहां से देता है। और उसके बाद सोशल में देखो कितना इंप्रेशन गया है, एक नेक्स्ट लेवल इंप्रेशन जो कि फेसबुक और इंस्टाग्राम वगैरह से इनको आया है। इस तरीके से आप इनको एनालाइज करके रिपोर्ट बना के अपने लिए नेक्स्ट स्टेप ले सकते हो। अब ये है कहानी जहां से आपको पता लग जाएगा कि आपका कंपेटिटर किस टाइप के एड्स बना रहा है, उसका पूरा बैनर से लेके उसके पूरे सोशल मीडिया पोस्ट, ये सारी चीजें यहां पर आ जाती है। टोटल देख रहे हो कितने एड्स बनाया, कम ऑन, कि कौन एनालिसिस करेगा इतना, मतलब ये तो चलो बड़ी कंपनी हो गई, बट आपके केस में तो आप छोटे छोटे कंपेटिटर को एनालिसिस करोगे ना, उस टाइम पे आपको इतना नहीं दिखेगा, लेकिन अगर दिख भी रहा है तो आपके पास डेटा है भाई, आप उन डेटा का पता है किस लेवल पे इस्तेमाल कर सकते हो। Data is the next gem आज के डेट में। बाकी ये टॉप कैंपेन्स क्या क्या है, उस कैंपेन का टाइटल क्या है, ये सारी चीजें आप यहाँ पर देख सकते हो। इतने तो कैंपेन्स चलाए हैं अमेज़न ने लास्ट बारह महीने में, देखो बारह महीने में पैंतालीस हजार, छियालीस हजार ही ले लो यार, फोर्टी सिक्स थाउजेंड का कैंपेन चलाया है। और टॉप पब्लिशर्स इसमें से कौन से कौन से रहे जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है। टोटल सत्ताईस सौ बहत्तर पब्लिशर्स है जहां पर इनकी एड्स चली है। अभी सत्ताईस सौ बहत्तर जो है डायरेक्ट इन्होंने अप्रोच नहीं किया होगा, इसमें से डिस्प्ले बैनर एड्स जो कि गूगल को बोल देते हैं भैया मैं आपको बैनर दे रहा हूं, आपको जहां जहां चलाना चलाओ, वो भी इंक्लूड है इसमें। तो इसीलिए अगर मैं आपको क्लिक करके दिखाऊं तो आप देखोगे यहां पर लाइक ये रहा डेली न्यूज, माई एक्सप्लेनर वगैरह, ये एनडीटीवी, India टाइम्स, लाइव हिंदुस्तान, इन सब पे चले हैं, क्रिक वर्स वगैरह इन सब पे चले हैं। तो इसका मतलब समझ आ गया कि ये डिस्प्ले एड्स हैं, बट चले हैं सत्ताईस सौ बहत्तर टोटल ऐसे वेबसाइट्स में इनके टोटल एड्स जो है ये चला है। अब इसके अलावा ये देखना है कि एड बाइंग मेथड्स क्या रहा था। प्रोग्रामेटिक पे इन्होंने टोटल कितना स्पेंड किया है, 184 मिलियन डॉलर्स, जो कि चौरासी परसेंट होता है इनका टोटल एड स्पेंड का। उसके बाद प्रोग्रामेटिक और एड नेटवर्क दोनों को मिला के 9.88 मिलियन डॉलर्स वगैरह वगैरह आप यहां पर देख लो। डायरेक्ट एड कौन से होते हैं गाइस, जो कि ये खुद अप्रोच करते हैं, भैया मेरा बैनर जो है ये लगा दो अपने साइट के अंदर, कोई भी वाया नहीं गए, मतलब गूगल के थ्रू नहीं गए, फेसबुक के थ्रू नहीं गए, ये डायरेक्ट गए हैं कि भैया मेरा ये बैनर है लगाओ, तो वो होता है डायरेक्ट एड्स। सो गाइस ये थी कहानी आज की जो कि मैं आपको समझाना चाह रहा था कि एक ऐसा टूल जो आपके कंपेटिटर के एड्स को ट्रैक करने में अगर आपकी हेल्प कर सकता है ना, तो गाइज आप नेक्स्ट सबसे बड़े एडवर्टाइजर जो है वो बनने वाले हो, या फिर एक एड स्पेंड Expert बन सकते हो जो कि किसी भी टाइप का Google ad, Facebook ad, Instagram ads पे महारत हासिल कर सकता है। और तो और जॉब भी पक्की आपकी, हाई पे स्केल जॉब। और अगर आपको जॉब ही नहीं करनी तो आप digital marketing एजेंसी रन करके ये एसईओ एसईओ प्रोजेक्ट के ठीक है आप उठा सकते हो जब आप स्मॉल हो, लेकिन जब आपको बड़ा बनना है ना तब आपको गाइज ये Paid Ads पे ही खेलना पड़ेगा। सारा गेम जो है वो Paid Ads का है। तो इसलिए इस टूल को फटाफट से अभी साइन अप कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, थोड़ा सा सीख लो उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि नहीं आपको इसको कंटिन्यू करना चाहिए इस टूल को, तो वो आपकी मर्जी है। मेरी तरफ से मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर सकता हूं for the next seven days. Seven days enough होगा इस टूल को पूरा घोट के पी जाने के लिए। उसके बाद अपने रिज्यूमे में ऐड कर दो कि आप सेमरश एड क्लैरिटी टूल पे एक्सपर्ट हो। आप देखना कि नौकरी डॉट कॉम, शाइन, लिंक्डइन से कितने ऑफर्स आपको आने वाले हैं। और अगर digital marketing एजेंसी हो, बस अपने क्लाइंट्स को रिपोर्ट भेज दो डाउनलोड करके कि भैया ये रहा आपका कंपेटिटर, मतलब आपके क्लाइंट का कंपेटिटर, उसकी रिपोर्ट ये है, वो ऐसे चला रहा है, उसका स्पेंड बजट इतना है, आप भी इतना स्पेंड बजट रखो और हम इससे बेटर एड आपको चला के देंगे क्योंकि हमारे पास आपके कंपेटिटर का पूरा एनालिसिस है। तो गाइस दिमाग ठनका, यही तो है digital marketing. इसी लेवल पे तो करना होता है, इस माइन्यूट लेवल पे तो जाना होता है, और मैं इस चैनल पे यही करता हूं। तो इसलिए अगर आप फर्स्ट टाइम व्यूअर थे, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, क्योंकि मैं आपको इसी टाइप की नॉलेज डीप में लाइफ टाइम देने का वादा करता हूं। और आप वादा करो कि आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस नहीं करोगे अगर आपको एक life time successful digital marketing career जो है वो बनाना है। तो चलो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक यूं ही मुस्कुराते रहिए और दिमाग मेरे साथ मिलकर ठनकाते रहिए।